हेलो दोस्तों, आज हम आपको लेकर आए हैं खेत पर, जहाँ पर वन की फ़सल बहुत अत्यधिक मात्रा में हो रही है। किस तरीका से वन की जो फ़सल होती है, कैसे तैयार होती है और किस तरीका से उस पर कपास आती है, वो सारी प्रक्रिया आपको समझाने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए, पूरा वीडियो देखिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे आपको नई नई नोटिफिकेशन मिलती रहे। देखिए दोस्तों, जब फ़सल हमारी तैयार हो जाती है, पेड़ काफ़ी बड़ा बन जाता है तो उस पर फूल पत्ती आती है इस तरीका की। ये फूल पत्ती है और धीरे धीरे जाकर के ये गूलर में तब्दील होती है। ये गूलर है जिसके अंदर, ये देखिए, ये गूलर है जिसके अंदर कपास छुपी हुई है। इसके अंदर कपास है और जब ये धूप के कारण और ये धीरे धीरे करके पक जाता है तो धूप के कारण ये यहाँ से फटने लगता है और उसमें से कपास बाहर आनी स्टार्ट हो जाती है। वही कपास है जिससे सर्दियों में रजाइयाँ भरी जाती है, जो हमारी सर्दी से हमारी सुरक्षा करती है। आइए देखते हैं, ये आपकी ये कपास है। देखिए, इस कपास के अंदर ही, इस कपास के अंदर ही बिनौरा पाया जाता है, जो गाय भैंस जिसे बड़े आनंद के साथ खाती है। ये देखिए देखिए इसके अंदर ये रुई है और इसके अंदर ये देखिए, ये, ये देखो आप, ये निकल आया। ये बिनौरा है, इसे कपास से बिल्कुल अलग कर लिया जाता है और ये गाय भैंस और पशुओं के लिए खाने के लिए काम आता है। ये रुई है जिसका प्रयोग आप सभी जानते हो किस आधार पर किया जाता है। यह है डॉक्टरी लाइन में भी जो रुई का काम है उसके लिए भी किया जाता है मेडिसिन में, और उसके बाद जैसे आपका बाती बनाने के लिए भी किया जाता है। और ये देखिए, इस तरीका से आपकी जो कपास है वो तैयार हो जाती है। ये पेड़ है कपास का। वैसे ग्रामीण क्षेत्र में सभी जानते हैं इसके बारे में, लेकिन फिर भी जो कपास की खेती नहीं करता है उसे थोड़ा उसके बारे में मालूम नहीं होता। देखिए किस तरीका से कपास खिली हुई है। ये समझो सोना ही सोना है, लेकिन थोड़ा कपास का भाव अब के थोड़ा कम है। किसान लोग थोड़ा निराश हैं, अब के फसल बहुत अच्छी हुई है। पहले पिछले ईयर में, पिछले साल कपास का भाव बहुत अच्छा था और दस हजार के समथिंग कपास गई थी, लेकिन अब कपास की कीमत थोड़ी कम हो गई है। किसान चिंतित है। और ये देखिए कपास आपकी, आपने देखा ये कपास कितनी खिली हुई है चारों तरफ।
एक दूसरे को बताएँ, देखें। जो शहरों में रहने वाले लोग हैं, भाई हैं, उन्हें नहीं पता। कई बार मेरे से पूछा है कि कपास पेड़ पर कैसे लगती है, तो मैंने आपको सारी प्रक्रिया दिखा दी है, किस तरीका से फूल पत्ती आती है, उसके बाद फिर वह गूलर में तब्दील होता है और गूलर के बाद जब धूप पड़ती है और वो पक जाता है तो इस तरीका से कपास का निर्माण होता है। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे आपको नई नोटिफिकेशन मिलती रहे।